नमस्कार, हमारे YouTube channel Bhawti career classes पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। एग्जाम्स का सीजन स्टार्ट हो चुका है, हर तरफ जहां देखें vacancy ही वैकेंसीज आ रही है। नंबर ऑफ वैकेंसीज कम है लेकिन वैकेंसीज आना चालू हो गई है। ऐसे ही एक शानदार बेहतरीन vacancy bank note press Dewas लेकर आई है। देखिए, उन कुछ वैकेंसीज में से हैं जो चुपचाप आती है और चुपचाप निकल जाती है, और इसका नोटिफिकेशन जिस प्रकार का होता है और उसमें जो रिक्वायरमेंट्स मांगते हैं, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मांगते हैं, उसके बारे में भी कई बार हम लोगों को ठीक से बातें समझ में नहीं आ पाती। तो आज का जो वीडियो होने वाला है इसमें मैं स्पेसिफिकली कौन कौन सी नौकरियां यहाँ पर निकली हैं और किस पर्टिकुलर जॉब के लिए क्या रिक्वायरमेंट होनी चाहिए, वो सारी बात आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ। चलिए एक नजर मार लेते हैं हम लोग कि कौन कौन सी वैकेंसीज निकली है। देखिए, पूरा उसका चार्ट बना हुआ है। फाइनल अगर हम लोग देखें तो 111 वैकेंसीज यहाँ पर हमारे पास सामने अभी आई है, और इन 111 वैकेंसीज में supervisor printing, control, information technology, जैसा कि आपने थंबनेल देखा होगा जिसमें लिखा गया था कि engineers के लिए vacancy, क्योंकि स्पेसिफिकली कुछ जॉब्स ऐसी हैं जो engineers के लिए हैं, जैसे कि आप तीसरी देखें या फिर इसके नीचे पांचवी और इसी तरह से आगे चल के हम लोग डिस्कस करेंगे। और एक पोस्ट ऐसी निकली है जो ओपन फॉर ऑल है, जिसपे हर व्यक्ति अप्लाई कर सकता है। तो ये जानते हैं कि क्या एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की इन्होंने डिमांड करी है। हाँ, आगे चलने से पहले एक बार अपर एज लिमिट पर ध्यान दिलवाना चाहूंगा मैं आपका। देखिए, 30 साल, 30 साल, 30 साल, 28, 25, 25, 25, 25, 25 और 25। फॉर्म फिल करते वक्त आप इस बात को जरूर ध्यान रखें, इस अपर एज लिमिट में अगर आप ओबीसी कैटेगरी को बिलोंग करते हैं तो 3 इयर्स का रिलैक्सेशन, SC ST category को बिलोंग करते हैं तो 5 इयर्स का रिलैक्सेशन आपको मिलने वाला है। मिनिमम एज जो रखी गई है वो है 18 साल। क्या सैलरी होगी, क्या क्या फैसिलिटीज होंगी, इन सब पर हम लोग स्लोली एंड ग्रेजुअली चर्चा करेंगे। आइए पहले मैं बात करता हूं उस vacancy के बारे में जो ओपन फॉर ऑल है। इस पोस्ट का नाम है जूनियर ऑफिस असिस्टेंट। इसके जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन है वो कहता है graduation with at least 55% marks and computer knowledge. देखिए, किसी प्रकार का डिप्लोमा नहीं मांग रहा है आपसे, वो कहता है आपके पास केवल कंप्यूटर नॉलेज होना चाहिए। मतलब आपकी टाइपिंग स्पीड जो है इंग्लिश की वो 40 वर्ड्स पर मिनट, जबकि हिंदी की 30 वर्ड्स पर मिनट आ जाए। इसका मतलब कोई भी ग्रेजुएट ये फॉर्म फिल कर सकता है। सैलरी के कॉन्टेक्स्ट में चलें तो बेसिक सैलरी 21,540 है, जो कि बहुत अच्छी है। bank क्लरिकल की जो सैलरी होती है बेसिक वो 19,000 के आसपास होती है, तो उस कॉन्टेक्स्ट में देखें तो काफी अच्छी सैलरी है। हाँ, एक ही बात ऐसी है कि जो टोटल आपकी नंबर ऑफ पोस्ट है वो 4 है। इसी प्रकार से स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट वाली जॉब्स की अगर मैं बात करूं तो इसमें सबसे पहले आता है सुपरवाइजर प्रिंटिंग। यहाँ पर अगर हम लोग देखें तो engineering from government recognised institute, अगर आप इंजीनियर हैं तो आप ये फॉर्म भरने के लिए एलिजिबल हैं। और करके लिखा हुआ है, कंफ्यूज मत होइएगा। इसमें कहता है BTech BE in the relevant trade, तो भाई रेलेवेंट ट्रेड में अगर आपका बीई बीटेक है तो बढ़िया है, और otherwise engineering from government recognised university engineer जो भी है वो इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। इसके आगे हम लोग चलें, सुपरवाइजर कंट्रोल, यहाँ पे भी आप देखिएगा उसने बोला है mechanical, electrical, electronics, IT, computer science, सारी तो ब्रांच होगी, एक आधी कोई बची होगी तो बची होगी इंजीनियरिंग की। मैं कॉमन ब्रांचेस की बात कर रहा हूँ, और अदरवाइज इंजीनियरिंग काफी सारे एस्पेक्ट्स में होती है। ये भी गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज्ड इंस्टीट्यूट से होना चाहिए। नीचे फिर से लिखता है BTech, BE, BSc, engineering in the relevant trade. ये बार बार रेलेवेंट ट्रेड शब्द का इस्तेमाल करेगा। रेलेवेंट ट्रेड का मतलब है पर्टिकुलर कंट्रोल में आपके पास या डिप्लोमा या डिग्री होना चाहिए। अब इनकी सैलरी की बात कर लेते हैं। अंत में चल के मैं आपको ओवरऑल सैलरी बताऊंगा। सुपरवाइजर जो प्रिंटिंग है उसकी बेसिक सैलरी 27,600 है, मैक्सिमम एज 30 है। सुपरवाइजर कंट्रोल जो है उसकी मैक्सिमम एज 30 है और बेसिक सैलरी 27,600 से आपकी स्टार्ट होगी। 8 टोटल vacancy यहाँ पर है, 3 टोटल vacancy यहाँ पर है, लेकिन आप एक पर्टिकुलर पोस्ट के लिए ही एक फॉर्म भर सकते हैं। ये ध्यान रखिएगा, एक फॉर्म भरने से आप सब पोस्ट के लिए एलिजिबल नहीं हो जाएंगे। आगे बढ़ते हैं, IT वाले, जो engineers का रोना रहता है ना, हमारे लिए अलग से नौकरी नहीं निकलती हैं, तो देखिए यहाँ पर एक नौकरी निकली है, मिनी रत्न कंपनी है आपकी। अगर मैं bank note press देवास की बात करूं तो बेसिकली मिनी रत्न कैटेगरी में जाता है और इसका करियर बहुत अच्छा होता है। आइए वापस, सुपरवाइजर IT जो निकला है ये क्या डिमांड करता है आपसे? Computer engineering, computer science from government recognise university, information technology होगा तो भी चलेगा। Then BTech, BE, BSc engineering in the relevant trade. भाई रेलेवेंट ट्रेड जैसा कि ऊपर भी लिखा था, कंप्यूटर साइंस, IT, ये सब लोग यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। 27,600 आपका इसका बेसिक सैलरी बनने वाली है। मैक्सिमम एज 30, मिनिमम एज 18। दुख और चिंता की बात, एक ही vacancy है, पर देखिए कोई ना कोई तो सेलेक्ट हो गई ना, वो आप भी हो सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, स्पेसिफिकली मैकेनिकल ब्रांच वालों के लिए vacancy है। Then electrical और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी वाले जो engineers हैं उनके लिए vacancy है, और यहाँ पर सिविल engineers जो हैं उनके लिए vacancy है। अगर सैलरी की बात करूँ तो यहाँ पर सैलरी थोड़ी सी डाउन है, 18,780 इसका बेसिक होने वाला है, जबकि जो मैक्सिमम एज है वो भी 25 ही रह गई है। एज का रिलैक्सेशन जो मैंने आपको शुरुआत में बताया था वो आपको यहाँ पर मिलेगा ही मिलेगा।
Moving forward, important dates. देखिए थोड़ा सा मैं लेट हो गया वीडियो बनाने में। 22 अगस्त से फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं जो कि 21 अगस्त तक जाएंगे। इसका मतलब अभी आपके पास काफी समय है। Closing date for receipt of application again वही 21 अगस्त होनी चाहिए, लिखा भी हुआ है। Tentative date of online examination अगर हम लोग इसकी बात करें तो सितंबर लास्ट या अक्टूबर की स्टार्टिंग में एग्जाम होने वाली है, मतलब जब आप प्रिपरेशन मोड में फुल फ्लो में होंगे उसी के साथ ये vacancy आएगी। चलिए एग्जाम पैटर्न की बात करूं तो एग्जाम पैटर्न थोड़ा सा यहाँ पर अलग अलग है, जिसको ध्यान रखना जरूरी है। भाई general awareness, English language, logical reasoning, quantitative aptitude, जो चार एरियाज हैं जो हमेशा हम लोग अपनी प्रिपरेशन में पढ़ते हैं। अपार्ट फ्रॉम that technical या professional knowledge in the relevant trade. इससे पहले वाली स्लाइड्स में हम लोगों ने बात करी थी कि अलग अलग ट्रेड में vacancy निकली है। आप जिस ट्रेड के लिए अप्लाई करेंगे उस पर्टिकुलर ट्रेड के क्वेश्चंस आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे, जिनके नंबर ऑफ क्वेश्चंस 50 होंगे और मार्क्स आपके टोटल 125 बनने वाले हैं। 120 मिनट का क्यूमुलेटिव पेपर होगा, आपके पास कोई सेक्शनल टाइम नहीं है। और यहाँ पे ध्यान रखिएगा ये वाला एरिया जो है ये बहुत आसान आने वाला है। अगर आप bank SSC की तैयारी कर रहे हैं तो ये एरिया तो आपको पता भी नहीं चलेगा, बहुत इजीली इसको सॉल्व कर लेंगे। जूनियर ऑफिस असिस्टेंट की जो पोस्ट है उसके लिए उन्होंने दो राउंड रखे हैं, सेकंड फेज और फर्स्ट फेज। फर्स्ट फेज में बेसिकली उन्होंने टाइपिंग टेस्ट रख रखा है, टाइपिंग स्किल टेस्ट, जैसा कि हम लोगों ने पहले भी देखा था। 40 वर्ड्स पर मिनट हिंदी और 30 वर्ड्स पर मिनट इंग्लिश की स्पीड अगर आपकी है तो आप इस फेज 1 क्लियर कर जाएंगे और ये केवल क्वालिफाइंग नेचर का है, है ना। इसके मार्क्स काउंट नहीं होंगे, क्वालिफाइंग नेचर का है। अगर आपने इसको एक बार क्लियर कर लिया तो मेरिट आपकी फाइनली यहाँ से बनने वाली है, जिसमें वही हमारे common area GA, English, logical reasoning और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड पूछा जाएगा। 120 मिनट का पेपर होगा, total 200 question, 200 marks. Again paper बहुत आसान आने वाला है। प्री एग्जाम्स के, टीयर 1 एग्जाम्स के जो पेपर होते हैं उससे भी शायद इसका स्तर नीचे हो। नंबर ऑफ वैकेंसीज क्योंकि बहुत कम है इसलिए बहुत ज्यादा लोग यहाँ पर अप्लाई नहीं करेंगे, आपके लिए गोल्डन चांस हो सकता है ये। चलिए आगे बढ़ते हैं। जूनियर टेक्निकल पोस्ट जो है उसके लिए अगेन आपका प्रोफेशनल नॉलेज कंसिडर होगा। ये जो क्वेश्चन है इनकी संख्या यहाँ पर कम होगी, टोटल 100 क्वेश्चन, मार्क्स 125, 2 घंटा आपको पेपर सॉल्व करने को मिलने वाला है। आगे एग्जाम सेंटर ध्यान रखना बहुत जरूरी है क्योंकि bank note press Dewas जो है वो मध्य प्रदेश में है, इसलिए आप देखिए मध्य प्रदेश में चारों बड़े शहर हैं, भोपाल, इंदौर, जबलपुर, ग्वालियर, वहां पर एग्जाम सेंटर है। बाकी अगर आप किसी अलग स्टेट से आते हैं तो आपके इस एग्जाम सेंटर्स यहाँ पर मेंशन है। The most important point that is salary. भाई भी सैलरी क्या मिलने वाली है इसके बारे में थोड़ा सा चर्चा कर लें।
बेसिक सैलरी जो टॉप मोस्ट पोस्ट है उसकी 27,600 है। सैलरी का जो दूसरा कंपोनेंट बनेगा वो है आपका महंगाई भत्ता या डीएनएस अलाउंस। एग्जैक्ट मिनी रत्न कंपनी का डीएनएस अलाउंस मुझे नहीं पता था, तो बैंकिंग सेक्टर का अभी का अगस्त सितंबर अक्टूबर 2023 का जो महंगाई भत्ता या डीएनएस अलाउंस है वो 44% के रेट पर है। तो मैंने उसको 27,600 का 44% कैलकुलेट करा, जो बनता है 12,144। पर्क्स SOS मतलब एज पर the situation आपको मिलने वाले हैं, और रीइंबर्समेंट मतलब अगर आप इसके काम से कहीं जाते हैं या किसी प्रकार का अन्य रीइंबर्समेंट है तो वो भी SOS है। ओवरऑल अगर आप देखें तो लगभग आपकी सैलरी 27 और 12 भी जोड़ता हूं तो 39, 40,000 क्रॉस करेगी या 50 के आसपास जा सकती है, क्योंकि अभी ये दोनों कंपोनेंट्स के बारे में हमें श्योरिटी नहीं। तो अगर मैं ओवरऑल देखूं तो एक अच्छी vacancy आपके लिए बनकर आती है, क्योंकि जब कुछ है नहीं तो कुछ मिल जाए वो भी बहुत अच्छा माना जाता है, और वो अगर वो सरकारी नौकरी हो तो फिर सोने पे सुहागा है। तो इसको लाइटली मत लीजिएगा वो सभी लोग जो लगातार प्रिपरेशन करते जा रहे हैं। देखिए एक अच्छी vacancy आई है। प्रीवियस ईयर्स में भी मेरे कई सारे स्टूडेंट्स हैं जो मेन स्ट्रीम के एग्जाम्स नहीं क्रैक कर पाए थे, पर ऐसे vacancies चुपके से आके चुपके से चली जाती हैं, वो क्रैक करके आज वो वहां पर बैठे हैं, काफी अच्छी पोजीशन पर है। अगर आपको कोई क्वेरी हो इस vacancy को लेके हमें कमेंट सेक्शन में बताइए, आप सभी कमेंट्स के जवाब हम लोग जरूर देंगे। Thank you so much, बने रहिएगा हमारे चैनल पर इसी तरह की और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए।